उत्तरप्रदेश के हर्दोई के माधोगंच शेत्र में नाबालिक किशोरी के साथ रेप का मामला सामने आया है आरोपों की माने तो गाउं के ही युवक ने घर से कोचिंग जाते समय नशीला पदार सुंगा कर रेप की घटना को अंजाम दिया था और उसी दोलान किशोरी का अशलील वीडियो भी बनाया था विडियो और फोटो वाइरल होने के बाद परीजनों ने इसकी शिकायत पुलिस से की है जिसमें पुलिस ने युवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए जेल भेज दिया है तथा युवती को मेडिकल परिक्षन के लिए भेज दिया गया है इस बारे में अपर पुलिस अधिक्षक ने बताया कि परीजनों के शिकायत के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है उने बताया कि थाना मादो गंज में शिकायत प्राप्त हुई थी जिसमें एक पिता ने आरोप लगाया था कि उसकी बेटी के साथ एक युवक ने गलत हरकत की है उसकी अश्लील फोटो भी कीची है शिकायत में ये भी वताया गया कि वह उनकी बेटी को एक साल पहले बहला फुसला कर ले गया था ये वह को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है और युवति का मेडिकल परिक्षन कराया गया है आगे की कारवाई की जा रही है इसे ही लेटा है उसका मेडिकल करा जा रहा है और सीगरी एक सोचोंसर का बैया करा करा करके विवचना का सीग निस्तान किया जाएगा ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्स्क्राइब करें खन्यवार